वक्फ संशोधन बिल को लेकर देश भर में राजनीति गर्म है। इस बिल की जाँच कर रही जेपीसी को 1.2 करोड़ ईमेल मिले हैं, जिसमें लोगों ने समर्थन और विरोध में रिएक्शंस दिया है। इस बीच जगत गुरु रामभद्राचार्य ने वक्फ पर बयान देते हुए कहा कि वक्फ करोड़ों की संपत्ति को हथिया कर बैठे हैं, इसका संशोधन होना चाहिए। सरकार ठीक संशोधन ला रही है, भगवान करे दोनों सदनों से यह बिल पास हो। पिछले दिनों अखिलेश यादव ने कहा था कि मठाधीश और माफिया में कोई ज्यादा फर्क नहीं होता है। रामभद्राचार्य ने सपा प्रमुख के इस बयान को दुर्भाग्यपूर्ण बताया और कहा कि धर्म के संबंध में उन्हें कुछ नहीं आता है। वे यूपी में 34 सीटें जीत लिए तो उन्हें लगता है कि वे सिकंदर हो गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। मठाधीश धर्म के रक्षक होते हैं और माफिया धर्म का भक्षक होता है।
संशोधन होना चाहिए। करोड़ों की संपत्ति ये हत्या कर बैठे हैं, करोड़ों की जमीन हत्या कर बैठे हैं, तो किसी को भी एकाधिपत्य करने का अनुमोदन नहीं देना चाहिए। ये इनकी दादागिरी नहीं चलनी चाहिए, संशोधन होना चाहिए। सरकार सरकार ठीक संशोधन ला रही है और भगवान करें इस संसद में भी बिल पाल, दोनों संसदों में ये बिल पारित हो जाए। इनकी दादागिरी इतनी ही नहीं होनी चाहिए कि वक्फ बोर्ड करके पूरे देश को ही अपने कब्जे में ले लें। एक नियंत्रण तो होना ही चाहिए। कोर्ट बुलाएगा तो मथुरा और काशी में भी मैं गवाही दूँगा, हमको ये दोनों चाहिए चाहिए। दुर्भाग्यपूर्ण बयान है, धर्म के संबंध में कुछ को कुछ नहीं आता। चौंतीस सीटें जीत ली हैं तो लगता है कि वो सिकंदर बन गए हैं, पर ऐसा होगा नहीं। मठाधीश जितना काम करते हैं, आप देखिए बड़े बड़े मठों में दुनिया का पहला पहला विकलांग विश्वविद्यालय बनाया <clears throat> और लगभग पाँच हजार विकलांगों को हमने जीविका दिलाई। इनका एक ही उपाय है कि हिंदू जग जाए और ऐसी शरारतों पर इनके साथ उचित रूप से निपटे।